नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। सो, इस pathfinder की वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं हाल ही में जो कंडक्ट करी गई एक मल्टी नेशनल एक्सरसाइज है जिसका नाम है PANEX twenty one. ये एक्सरसाइज इंपॉर्टेंट इसलिए बन जाती है because काफी लंबे अरसे के बाद एक एक्सरसाइज कंडक्ट करवाई गई है फॉर the BIMSTEC Nations. आप यहाँ पे देख सकते हैं बिम्स्टेक में ये वाले देश आते हैं, बांग्लादेश आता है, उसके बाद श्रीलंका आता है, इंडिया आता है, then we have Myanmar, we also have Thailand, we have Bhutan and we have the country of Nepal as well. आप यहाँ पे देख सकते हैं PANEX twenty one COVID nineteen pandemic far from over, ये वाला जो स्टेटमेंट है ये दिया गया था हमारे आर्मी चीफ के द्वारा। साथ ही में उस टाइम पर सी डी एस रावत ने भी यहाँ पर एक जो है स्टेटमेंट कहा था। इन्होंने कहा था कि आगे आने वाली म्यूटेशंस के लिए इंडिया को और ज्यादा प्रिपेयर होना अनिवार्य है। तो बात करेंगे PANEX twenty one के बारे में, बहुत ही छोटी सी वीडियो आपके सामने पेश कर रहा हूं। चलिए शुरू करते हैं मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। इस लेक्चर की पीडीएफ को यदि आप लोग डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहां पर दिए गए टेलीग्राम चैनल के माध्यम से कर सकते हैं। इसके अलावा आप लोग जुड़ सकते हैं using this particular handle on the Unacademy app as well, right. So basically ये एक मल्टीनेशनल डिजास्टर रिलीफ की एक्सरसाइज है। इस तरीके से इस एक्सरसाइज को कंडक्ट किया जाता है कि कल को जो है जो आपके ये सारे के सारे देश हैं, क्योंकि ये कई सारी आपदाओं को फेस करते हैं, तो किस तरीके से इनका जो रिस्पॉन्स रहता है वो बेहतर हो सकता है। जो एक्सरसाइज है it is to be held among the various BIMSTEC countries which include, again repeat कर रहा हूं, भूटान, बांग्लादेश, नेपाल, म्यांमार, श्रीलंका, इंडिया और थाईलैंड। प्लीज इन कंट्रीज के नामों को याद रखिए। आपसे सीधा सवाल पूछा जा सकता है कि bimstec countries में बेसिकली कौन सी कौन सी कंट्रीज आती हैं। मेन एम इस एक्सरसाइज का क्या है? It is to build the regional cooperation in the responding to natural disaster. यानी कि जब आपकी प्राकृतिक आपदाएं आती हैं किस तरीके से देश जो है वो इसको रिस्पॉन्ड करते हैं, और उस रिस्पॉन्स में हम लोग ये चाहते हैं कि रीजनल कॉपरेशन जो है वो बिल्ड करवाई जाए। इस एक्सरसाइज को कंडक्ट करवाया जाएगा from December twenty to December twenty two in the city of Pune. आप देख सकते हैं बिम्स्टेक के बारे में एक ब्रीफ जानकारी। इसका जो हेडक्वार्टर है ये दोस्तों लोकेटेड है बांग्लादेश में ढाका के अंदर। And BIMSTEC is an international organisation of seven South Asian and South East Asian nations. इसकी फुल फॉर्म को भी आप लोग प्लीज ध्यान रखिए, because कई बार बच्चे बिम्स्टेक की फुल फॉर्म में कंट्रीज के नाम ढूंढने लग जाते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। BIMSTEC basically stands for Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation, right. Now exercise किस तरीके से कंडक्ट करवाई जाएगी? एक्सरसाइज में कुल मिला के आपके आठ पार्टिसिपेंट्स होने वाले हैं। Now countries यहाँ पे सात हैं लेकिन पार्टिसिपेंट्स आठ होने वाले हैं, because बाकी सारी कंट्रीज में से तो एक सिंडिकेट आएगा, लेकिन इंडिया में से कुल मिला के आपके दो सिंडिकेट्स यहाँ पे हिस्सा लेने वाले हैं। It will analyse the capabilities of member states in responding to natural disaster, और साथ ही में जो कंट्रीज हैं वो अपनी बेस्ट प्रैक्टिसेस एक दूसरे के साथ यहाँ पर शेयर भी करने वाली हैं।
एक्सरसाइज ये भी यहाँ पे रिव्यू करेगी कि हर कंट्री का जो प्रोसीजर है प्रिपेयर्डनेस का और रिस्पॉन्स का वो आखिरकार क्या है, और उसके बाद it will recommend the evolution of an organised structure. During the exercise the countries will also discuss कि कल को अगर हमें मिलिट्री टू मिलिट्री कॉपरेशन करनी पड़ती है तो उसका प्रोटोकॉल बेसिकली क्या होने वाला है। ये एक्सरसाइज इंपॉर्टेंट इसलिए बन जाती है because आज के टाइम पे खास रूप से जब जलवायु परिवर्तन के चलते हम लोग इतने सारे प्राकृतिक आपदाओं को देख रहे हैं तो यहां पर कई सारे चक्रवातों का भी जो फ्रीक्वेंसी है वो बढ़ चुका है। आप देख सकते हैं the cyclones in Bay of Bengal are becoming much more disastrous. आपके सामने एक उदाहरण है, पिछले साल की ही बात है जब साइक्लोन अम्फन आया था, the devastation which was caused by cyclone Amphan, ऐसा अनुमान लगाया जाता है कि ऑलमोस्ट तेरह बिलियन यू एस डॉलर से भी ज्यादा यहां पर जो डेवास्टेशन है वो केवल एक सुपर साइक्लोन अम्फन के द्वारा किया गया था। इसमें बेसिकली प्रॉब्लम्स कई सारी सामने आई हैं क्योंकि अनप्लान्ड डेवलपमेंट हो रही है इकोलॉजिकल सेंसिटिव जोन्स में, जिसके चलते जो ये इतनी ज्यादा इंटेंसिटी से आने वाले साइक्लोन्स हैं इसके साथ जुड़े हुए जो रिस्क्स हैं उनको हम लोग आज एड्रेस नहीं करवा पा रहे हैं। और इसी पर्टिकुलर मुद्दे के ऊपर जो इंडियन आर्मी के चीफ हैं जनरल एम एम नरावने, इन्होंने कहा that the emergence of the new variants and the resurgence of cases suggest that the pandemic of COVID nineteen is far from over. लेकिन साथ ही में इन्होंने एक और चीज कहा कि there are a range of factors जिस जिसमें कि हम लोग यहां पे कह सकते हैं कि जिसकी वजह से फ्रीक्वेंसी, कॉम्प्लेक्सिटी और सिविरिटी ऑफ डिजास्टर्स यहां पर बढ़ रही है। ये रेंज ऑफ फैक्टर्स में क्या क्या आता है? क्लाइमेट चेंज आता है, अनप्लान्ड अर्बनाइजेशन आती है, अंडर डेवलपमेंट आती है, पॉवर्टी आती है and the threat of pandemics भी यहां पर इंक्लूड करवाया जाता है। सो ये कुछ कुछ चीजें हैं जो कि आपको ध्यान रखनी है। ये बहुत ही ब्रीफ सी एक्सरसाइज थी, बहुत ही ब्रीफ सी वीडियो थी, ठीक है। एक्सरसाइज अभी होने वाली है, लेकिन I wanted to know I wanted you to know कि बेसिकली एक्सरसाइज में क्या क्या होने वाला है और कौन कौन यहाँ पे हिस्सा लेने वाला है। दोस्तों फिलहाल के लिए वीडियो में इतना ही। जाने से पहले आपको बताना चाहूंगा कि अनअकैडमी का जो एनुअल प्राइस हाइक है ये पॉपुलर डिमांड के चलते एक्सटेंड करवा दिया गया है। इसमें आपका जो जीएस का कोर्स है इसका दाम बढ़ने वाला है रुपीज टू थाउजेंड से, और जो जीएस कॉम्बो का कोर्स है इसका दाम बढ़ने वाला है रुपीज थ्री थाउजेंड से, लेकिन इसकी जो डेट है वो अब बढ़ा करके ट्वेंटी थर्ड दिसंबर करवा दी गई है। इसमें आप जब कोर्स को परचेस करेंगे तो आपसे पूछा जाएगा एक रेफरल कोड, जहां पर आप लोग ANIUPSC कोड का इस्तेमाल करते हुए टेन परसेंट डिस्काउंट ले सकते हैं। साथ ही में ये वाले फायदे भी आपको मिलने वाले हैं, मेरी पर्सनल गाइडेंस, व्हाट्सएप ग्रुप में एडिशन और ट्वेंटी बुक्स भी आपके घर तक पहुंचाई जाएंगी। इसके अलावा अगर आप लोग आइकॉनिक कोर्स के लिए जाना चाहते हैं तो वो भी आप लोग ऑप्शन चूज कर सकते हैं, जिसमें कि आपको पर्सनल कोच और मेंस की क्वेश्चन आंसर राइटिंग प्रैक्टिस भी करवाई जाएगी। इसका जो दाम है that is seventy four thousand five hundred rupees और इसमें भी आप लोग ANIUPSC कोड इस्तेमाल करते हुए टेन परसेंट का डिस्काउंट अवेलेबल करवा सकते हैं। ध्यान रखिए, आप आज प्लस खरीद सकते हैं, कल को इसमें अपग्रेड करवा सकते हैं आइकॉनिक में, अगर आज आप जो है आइकॉनिक को अफोर्ड नहीं कर पा रहे हैं। इसके साथ ही में ये वाले डेडिकेटेड बैचेस हैं जो कि आपके लिए शुरू करवाए जा रहे हैं। ये twenty twenty two के बच्चों के लिए पंद्रह दिसंबर से शुरू किया जाएगा बैच, ये एन सी ई आर टी batch है। और इसके अलावा दो हज़ार बाईस और तेईस के बच्चों के लिए डेडिकेटेड बैच बाईस दिसंबर से शुरू किया जाएगा, जिसमें कि ये वाले जो दो बैचेस हैं ये आपके हिंदी सॉरी इंग्लिश भाषा में होंगे और ये वाले जो दो बैचेस हैं ये आपके हिंदी भाषा में अवेलेबल करवाए जाएंगे। इसके साथ ही में ये वाली ऑफरिंग्स आपको मेरे द्वारा अवेलेबल करवाई जाएंगी, जिसमें कि साइंस एंड टेक का कोर्स ऑलरेडी चालू हो चुका है। इसके साथ ही में अगर आप लोग upsc की कॉम्बैट में हिस्सा लेते हैं तो इस रविवार के दिन आपके लिए एक मेगा कॉम्बैट पेश किया जा रहा है, जिसमें कि ANIUPSC कोड इस्तेमाल करते हुए आप लोग यहां पर जो है एनरोल कर सकते हैं टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट, और ये सारे के सारे फायदे भी आप लोग इस पर्टिकुलर कॉम्बैट में आके ले सकते हैं। इसके साथ में हमारी फ्री टेस्ट सीरीज चल रही है, इसका भी आप लोग फायदा ले सकते हैं। On that note I take your leave. Thank you for listening. Stay tuned and stay safe.